इजी टू डिजाइन में आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे मीरर पैटर्न तो चलिए शुरू करते हैं पिछली लेक्चर में हमने ये 3D पार्ट जनरेट किया था आज हम इसे मीरर करेंगे तो फीचर्स पे किलिक करें लिनियर पैटर्न के नीचे इस एरो पे किलिक करें और मीरर पे किलिक करें 3D पार्ट मीरर करने के लिए आपको फेस या प्लैन सलेक्ट करने होते हैं तो हम पहले फेस सलेक्ट करेंगे तो इस बॉक्स में किलिक करें और सलेक्ट किरिए फेस तो हम ये फेस सलेक्ट कर लेंगे और body to mirror मैं select कीजिए bodies और okay कीजिए तो यह देखिए mirror हो गया जो फ्रेस हमने select किया था उस पे mirror हो गया पर यह अभी पूरा merge दिखाई दे रहा है तो हम इसे edit future करेंगे और यहाँ पे merge solid बाले box में click कीजिए तो यह antique हो जाएगा और okay कीजिए तो अब देखिए यह बीच में lining दिखाई दे रहा है अब हम plan से mirror करेंगे तो इसे delete कीजिए हम एक plan create करेंगे तो reference geometry plan और इस arrow पे click करें first reference में हम top plan select करेंगे और इसका dimension 40 mm okay कीजिए features इस arrow पे click करें mirror और इस box में click करें और select कीजिए यह plan और body to mirror में यह body select कीजिए और okay कीजिए तो यह error आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे merge solid को on रखा है तो इस box में click करें तो यह antique हो जाएगा और okay कीजिए तो यह देखिए mirror हो गया selected plan से बहुत आसान है अब practice करते रहें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद